हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक. कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो प्यारे विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम प्रवाह गणित कार्यपुस्तिका कक्षा छः और सात के कार्यपत्रक 58 और कार्यपत्रक 59 को सॉल्व करना सीखेंगे। प्यारे विद्यार्थियों, आपकी नई कार्यपुस्तिका के अनुसार हमने कार्यपत्रक एक से लेकर सत्तावन तक की चर्चा बहुत अच्छे से कर ली है। वो सब क्लासेस आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आराम से देख सकते हैं। तो चलिए क्लास हम शुरू करते हैं। आज की इस क्लास में हम सीखेंगे पूर्णांक संख्याओं की समझ विकसित कर पाना। इसकी समझ पूर्णांक संख्याओं की। तो प्यारे बच्चों, कार्यपत्रक को हल करने से पहले आपको यह समझना जरूरी है कि पूर्णांक संख्याएं होती क्या है। तो देखो, जो पूर्णांक संख्या है वो आपकी प्लस और माइनस, प्लस और माइनस दोनों के अंदर होती है। यानी कि पूर्णांक संख्याएं जीरो से लेकर अनंत तक प्लस में भी होती है और जीरो से लेकर अनंत तक माइनस में भी होती है। जैसा कि आपके सामने संख्या रेखा है, तो ये आपका जीरो है। जीरो से जब हम आगे बढ़ेंगे तो एक, दो, तीन, चार, पाँच ऐसे अनंत तक क्या होगी, प्लस में भी होगी। और जीरो से जब हम पीछे की तरफ बढ़ेंगे तो माइनस में भी कहाँ तक होगी, माइनस में भी आपकी अनंत तक होगी। तो यानी पूर्णांक संख्याएं प्लस और माइनस दोनों के अंदर होती है। आगे समझ में? तो आपको केवल इतना सा याद रखना है कि पूर्णांक संख्या प्लस और माइनस दोनों में होती है। अगर प्रकार की बात करूं तो पूर्णांक संख्याओं के दो प्रकार हैं, एक धनात्मक पूर्णांक और दूसरा आपका ऋणात्मक पूर्णांक संख्या है। पहली कौन सी है? धनात्मक पूर्णांक संख्या है यानी प्लस वाली, और दूसरी है आपकी ऋणात्मक पूर्णांक संख्या है यानी कि माइनस वाली। अब धनात्मक पूर्णांक कहाँ से कहाँ तक होती है? तो ये होती है आपकी एक से लेकर अनंत तक। कहाँ तक? एक से लेकर अनंत तक। और ऋणात्मक पूर्णांक तो माइनस में ले, एक से लेकर माइनस में अनंत तक। अब बात कहेंगे कि सर जीरो किसमें है? तो जीरो पूर्णांक संख्या तो है, लेकिन न तो धनात्मक है और न ही क्या है, न ही जीरो ऋणात्मक है। तो बच्चों आपको समझ में आ गया होगा कि पूर्णांक संख्याएं आपकी प्लस और माइनस दोनों में होती है। धनात्मक पूर्णांक एक से लेकर अनंत तक होती है और ऋणात्मक पूर्णांक माइनस एक से लेकर माइनस में अनंत तक होती है। जीरो न तो धनात्मक पूर्णांक है और जीरो न ही ऋणात्मक पूर्णांक है। आ गया समझ में? अब देखो, पहला प्रश्न है, नीचे दिए गए पूर्णांक संख्याओं को संख्या रेखा पर क्रम के अंदर लगाना है। ठीक है, तो देखो इसको मैं मिटा देता हूं अब, ताकि मैं आपको आगे वाले प्रश्न का हल समझा सकूं। तो इसको मैं अब मिटा देता हूं। देखो सबसे पहली संख्या कौन सी है? पांच। देखो जीरो, जीरो के बाद एक, फिर दो, फिर तीन, फिर चार और फिर पांच। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका पांच। ठीक, फिर है माइनस में सात। माइनस में सात का मतलब क्या है? जीरो से पीछे वाले भाग में। तो देखो माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच, माइनस छः और माइनस सात। यहाँ पर आएगा आपका माइनस सात।
फिर कितना है छः, प्लस का छः, तो ये पाँच था तो इधर क्या हो जाएगा आपका छः हो जाएगा। फिर माइनस दो, जीरो के पीछे चलेंगे, माइनस एक और माइनस दो, यहाँ पर हो जाएगा माइनस दो और आपका जीरो, तो ये हो जाएगा आपका जीरो। ख देखो यहाँ पर कितने कितने का गैप दिख रहा है आपको, पांच पांच का, तो ये जीरो है, जीरो से फिर क्या है आपका देखो माइनस का पच्चीस, तो पीछे चलेंगे तो यहाँ पर देखो ये माइनस का पाँच, ये माइनस का दस, ये माइनस का पंद्रह, ये माइनस का बीस और ये क्या हो जाएगा आपका माइनस का पच्चीस। यहाँ पर हम कितने कितने का गैप ले रहे हैं, पाँच पाँच का। फिर माइनस का पंद्रह, तो माइनस का पंद्रह आपका यहाँ पर हो जाएगा माइनस का पंद्रह। फिर प्लस का बीस, तो देखो जीरो, फिर पाँच, फिर दस, फिर पंद्रह और फिर बीस, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा आपका बीस। फिर क्या है दस, ये हो गया आपका दस। फिर क्या है माइनस का बीस, तो ये हो जाएगा आपका इधर माइनस का बीस। ग देखो क्या है छः बारह अठारह, यानी कितने कितने का गैप चल रहा है, छः छः का, तो ये जीरो है तो ये कितना हो जाएगा माइनस का छः। अब की बार ये गैप कितने ले रहे हैं, छः छः का गैप ले रहे हैं, तो ये हो गया माइनस का छः, फिर ये माइनस का बारह, ये हो जाएगा माइनस का अट्ठारह, फिर यहाँ पर माइनस का चौबीस, फिर कितना है प्लस का बारह, तो ये जीरो, ये छः और ये आपके प्लस का बारह। फिर क्या है प्लस का तीस, तो छः बारह अठारह चौबीस और तीस, यहाँ पर कितना हो जाएगा प्लस का तीस हो जाएगा। ठीक है, आगे बात करूं मैं प्रश्न संख्या दो की। नीचे दी गई संख्याओं की तुलना करके बताओ कि कथन सत्य है अथवा असत्य है। तो देखें, पहला, संख्या रेखा पर माइनस आठ माइनस दस के दाईं ओर स्थित है। देखो माइनस आठ, समझ लीजिए ये आपकी एक रेखा है, यहाँ पर माइनस आठ है, तो माइनस आठ के बाद माइनस का नौ और यहाँ पर क्या आएगा माइनस का दस आएगा। तो ये इसके दाईं तरफ है कि बाईं तरफ है? तो देखो जो माइनस आठ है वो माइनस दस के दाईं तरफ है, बिल्कुल सही बात है, ये बिल्कुल सही है कि जो आपका माइनस का आठ है वो माइनस दस के कौन सी साइड है, दाईं ओर है। अगला, संख्या रेखा पर माइनस पचास माइनस इक्यावन के दाईं ओर स्थित है, ये बात भी बिल्कुल सत्य है। पहले क्या आएगा, पहले आपका इस साइड से देखो यहाँ पर माइनस का पचास होगा, इधर माइनस का इक्यावन होगा, तो जो माइनस पचास है वो माइनस इक्यावन के दाईं तरफ है। कौन सी तरफ है, दाईं तरफ। ग, सबसे छोटा ऋणात्मक पूर्णांक माइनस एक है, सबसे छोटा ऋणात्मक पूर्णांक माइनस एक है, तो ये कथन क्या है, गलत है, क्योंकि माइनस एक तो सबसे बड़ा ऋणात्मक पूर्णांक होता है, कितना, सबसे बड़ा। अगला, माइनस पैंतीस माइनस दस से बड़ा पूर्णांक माइनस एक है, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि माइनस का एक माइनस के अंदर सबसे बड़ा क्या है, ऋणात्मक पूर्णांक है।
तीसरा देखो, माइनस बीस से बड़े पांच पूर्णांक लिखो। क्या लिखना है? बीस से बड़े। तो देखो बड़े यहां पर समझ लीजिए माइनस का बीस है, बड़े की बात हो रही है मतलब आगे बढ़ रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं मतलब इस तरफ बढ़ेंगे। तो माइनस बीस से बड़े कौन से होंगे? माइनस का उन्नीस, माइनस का अट्ठारह, माइनस का सत्रह, माइनस का सोलह और माइनस का पंद्रह। जब भी हम दाईं तरफ बढ़ेंगे इसका मतलब हमारा मान बढ़ेगा, और जब हम किसी भी संख्या से पीछे की तरफ चलेंगे, जब भी हम किसी संख्या से पीछे की तरफ चलेंगे तो क्या होगा? तो मान आपका कम होगा। यहाँ पर हम माइनस बीस से आगे की तरफ चल रहे हैं तो यहाँ पर क्या होगा? मान बढ़ेगा। फिर माइनस छह से छोटे, देखो अब छोटे हैं तो छोटे हैं तो पीछे की तरफ चलना पड़ेगा। छोटे का मतलब क्या है? हमें इस तरफ चलना पड़ेगा। यहाँ पर यदि माइनस छह है तो क्या आएगा? माइनस का सात, माइनस का आठ, माइनस का नौ, माइनस का दस। तो माइनस का सात, माइनस का आठ, माइनस का नौ, माइनस का दस और माइनस का ग्यारह। पांचवा, निम्नलिखित पूर्णांकों के परवर्ती लिखो। क्या लिखना है? परवर्ती। परवर्ती का मतलब क्या है? पर का मतलब होता है पीछे आने वाली संख्या। पर का मतलब क्या है? पर का मतलब होता है बाद में आने वाली संख्या, बाद में आने वाली संख्या। मतलब हमें क्या करना है? यदि परवर्ती निकालनी है तो एक को जोड़ना है। क्या करना पड़ेगा? एक को जोड़ना पड़ेगा, प्लस वन करना पड़ेगा। जैसे दस में एक जोड़ा तो ग्यारह, बयासी में एक जोड़ेंगे तो तिरासी, माइनस इक्यावन में एक जोड़ेंगे तो कितना आएगा? ये आ जाएगा आपका माइनस का पचास, और माइनस उनचालीस में एक जोड़ेंगे तो माइनस का अड़तीस। ठीक। छठा, निम्नलिखित पूर्णांकों के पूर्ववर्ती। पूर्ववर्ती का मतलब क्या होता है? ठीक पहले आने वाली संख्या, ठीक पहले आने वाली संख्या। ठीक पहले का मतलब क्या है? एक कम करना है। क्या करना है? एक कम। जैसे माइनस सैंतीस में से एक कम किया तो माइनस का अड़तीस है ना। फिर <clears throat> उनचास में से एक कम किया तो अड़तालीस। फिर माइनस तीन सौ ग्यारह में से एक कम किया तो माइनस तीन सौ बारह। फिर चार सौ सैंतीस में से एक कम किया तो कितना जाएगा? चार सौ छत्तीस। क्या करना है? एक कम करना है। आगे बढ़े हम कार्यपत्रक उनसाठ की तरफ। पूर्णांक संख्याओं की तुलना की समझ विकसित कर पाना। पूर्णांक संख्याओं की तुलना करनी है। नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आठ सौ अठहत्तर माइनस में और माइनस में आठ सौ पिचासी के बीच में कौन कौन सी पूर्णांक संख्या स्थित है? देखो यहाँ पर।
किसके बीच में? तो यहाँ पर मैं एक रेखाखंड खींच लेता हूँ या सरल रेखा खींच लेता हूँ। यहाँ पर है आपका माइनस का आठ सौ पिचासी और इधर है माइनस का आठ सौ अठहत्तर। तो इसके बीच में कौन कौन सी संख्या आएगी? तो इनके बीच में जो संख्या आएगी माइनस का आठ सौ उन्यासी, फिर माइनस आठ सौ अस्सी, माइनस आठ सौ इक्यासी, माइनस आठ सौ बयासी, माइनस आठ सौ तिरासी और माइनस आठ सौ चौरासी। ख, माइनस आठ सौ अठहत्तर और माइनस आठ सौ पिचासी के बीच में कौन सी संख्या बड़ी है और कौन सी संख्या छोटी है? तो देखो बड़ी संख्या कौन सी होगी? जो पहले आई है, पहले कौन सी आई है? माइनस आठ सौ अठहत्तर, ये कौन सी होगी? बड़ी। छोटी कौन सी होगी? माइनस आठ सौ पिचासी। क्योंकि देखो जब हम जीरो से बढ़ेंगे तो जीरो से पास में कौन सी होगी? आठ सौ अठहत्तर, तो ये कौन सी होगी? ये होगी बड़ी। और दूर कौन सी होगी? आठ सौ पिचासी माइनस में, तो ये कौन सी होगी? ये हो जाएगी छोटी। जो जीरो के जितनी पास होगी माइनस में वो उतनी ही बड़ी होगी, है ना। आगे बात करें हम दूसरा, ठंड के एक विशेष दिन में भारत के पांच स्थानों के तापमानों के आंकड़ों की सूची इस प्रकार है। तो देखो अलग अलग दिनों का तापमान दिया हुआ है। सियाचिन का तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस से लेकर पैंतीस डिग्री सेल्सियस। तो तापमान को किसमें लिखना है? पूर्णांक संख्या में। देखो यहाँ पर क्या है? जीरो से नीचे। देखो यहाँ पर मैं बता देता हूँ, जैसे ये है तो ये जीरो है, तो जीरो से जैसे ही हम ऊपर चलेंगे तो तापमान किसमें आएगा? प्लस में। यदि हम जीरो से नीचे चलेंगे तो तापमान किसमें आएगा? माइनस में। ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर क्या है? नीचे, तो नीचे मतलब माइनस में। शिमला जीरो डिग्री से सैंतीस डिग्री सेल्सियस नीचे, जीरो से नीचे यानी कि माइनस में सैंतीस डिग्री सेल्सियस। अहमदाबाद का जीरो से सात डिग्री सेल्सियस ऊपर, ऊपर मतलब प्लस का सात डिग्री सेल्सियस, जीरो से सात ऊपर। जयपुर चालीस डिग्री सेल्सियस ऊपर, तो प्लस का चालीस डिग्री सेल्सियस। दिल्ली तीस डिग्री सेल्सियस ऊपर, तो प्लस में तीस डिग्री सेल्सियस। तो कौन सा स्थान सबसे ज्यादा ठंडा है? ठंडा जो माइनस में जितना ज्यादा होगा वो उतना क्या होगा? ठंडा होगा। तो सबसे ठंडा कौन सा है? सबसे ठंडा है माइनस सैंतीस डिग्री सेल्सियस, और वो कौन सा स्थान है? तो वो है आपका शिमला। ठीक है, कौन सा है? शिमला। कौन सा स्थान सबसे गर्म है? तो सबसे गर्म कौन सा है? प्लस चालीस डिग्री सेल्सियस वाला स्थान, और वो कौन सा है आपका? जयपुर है। ठीक। तीसरा, दी गई पूर्णांक संख्याओं को आरोही क्रम में, आरोही क्रम मतलब बढ़ता हुआ क्रम, कौन सा क्रम? बढ़ता हुआ क्रम। तो सबसे छोटी कौन सी होगी? सबसे छोटी होगी यहाँ पर जो माइनस में सबसे बड़ी है, माइनस चार सौ पैंतीस, जो सबसे छोटी है सॉरी माइनस में माइनस चार सौ पैंतीस, इससे बड़ी माइनस में दो सौ चालीस, इससे बड़ी, इससे बड़ी है पिचानवे, इससे बड़ी चार सौ पच्चीस, सबसे बड़ी आठ सौ इक्यानवे।
ठीक है, फिर ख, सबसे छोटी यहाँ पर कौन सी है? तो माइनस में चार हजार चार सौ चौवालीस, इससे बड़ी माइनस में दो हजार दो सौ बाईस, इससे बड़ी जीरो, इससे बड़ी तीन सौ तैंतीस और सबसे बड़ी है एक हजार एक सौ ग्यारह। चौथा, देखिए पूर्णांक संख्याओं को अवरोही क्रम में, अवरोही क्रम का मतलब क्या होता है? घटते हुए क्रम में, यानी पहले बड़ी लिखनी है फिर छोटी लिखनी है। तो क देखो, पहले कौन सी लिखनी है? अवरोही क्रम में, तो पहले आपको बड़ी लिखनी है। बड़ी कौन सी है? सबसे बड़ी है चौवन डिग्री सेल्सियस, है ना। इससे छोटी कौन सी है? इससे छोटी है आपकी वो हो जाएगी इसके बाद माइनस दो डिग्री सेल्सियस, इससे छोटी। इससे छोटी कौन सी होगी? माइनस तेरह डिग्री सेल्सियस, इससे छोटी माइनस सत्तावन डिग्री सेल्सियस, सबसे छोटी माइनस हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। हाँ देखो, सबसे बड़ी कौन सी है? सात हजार एक सौ ग्यारह, इसके बाद एक हजार सात सौ ग्यारह, इसके बाद एक हजार एक सौ सत्रह, इसके बाद एक सौ सत्रह, इसके बाद माइनस में एक हजार सात सौ ग्यारह। पांचवा, कौन सा कथन सत्य है और कौन सा असत्य? दो ऋणात्मक पूर्णांकों का गुणनफल धनात्मक होता है, बिल्कुल सही बात है। यानी जब हम दो माइनस वाली संख्याओं का गुणा करेंगे तो उत्तर किसमें आएगा? वो हमेशा प्लस में आएगा। माइनस माइनस प्लस, तीन चौक बारह। जब हम दो माइनस वाली संख्याओं का गुणा करेंगे तो उत्तर किसमें आएगा? प्लस में। शून्य एक ऋणात्मक पूर्णांक है, गलत। शून्य न तो धनात्मक पूर्णांक है, यानी जो आपका जीरो है, जीरो न तो धनात्मक पूर्णांक में है और न ही आपके ऋणात्मक पूर्णांक में है। जीरो केवल और केवल एक पूर्णांक है, ये न तो धनात्मक है और न ही ऋणात्मक है। तो इस तरह बच्चों हमने आज की इस क्लास में कार्यपत्रक 58 और कार्यपत्रक 59 दोनों को बहुत अच्छे से सॉल्व करना सीखा है। उम्मीद करता हूं दोनों कार्यपत्रक आपको अच्छे समझ में आ गए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए आप सबको जय हिंद, जय भारत।